नमस्काल निक्स्ट नाइंग लाइफ देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साचे प्रग्या सेंग बहुत-बहुत स्वाकत है आपका हमारे आज के इस खाज वीडियो में आज के इस वीडियो में बात करेंगे राजस्थान में चल रहे सियासी हमासान की बता दे सवाल जिदी लेकर खाई कमान ने सस्पेंस बना हुआ था आखिरकार क्या है वह सवाल पहला सवाल यह कि क्या सचिन पाइलेट को राजस्थान का नया मुख्यमंत्री बनाया जाएगा दूसरा सवाल यह कि क्या अशोग गहलोत कॉंग्रेस पार्टी के नए अध्रक्षों आज इन दोनों ही सवालों का जवाब मिल चुका है और जो सस्पेंस लगातार बना हुआ था वो भी अब खत्म हो गया है वदा देगे कि नए मुख्यमंत्री के तौर पर सचिन पाइलेट की ही ताज पोश्थी होनी है इस बात का खुलासा खुद सचिन पाइलेट अब कर चुके हैं हाला कि उन्होंने साफ लफजों में तो कुछ भी नहीं कहा लेकिन कल देराज सोनिया से उनकी मुलाकात हुई है उसके बाद मीडिया से बात्चीत करते हुए सचिन पाइलेट अपनी खुश जाहिर कर रहे हैं जिस तरह ने उन्होंने बताया कि वह क्या प्लैनि दूसरी चीज अशोग गहलोत अध्यक्षपद पर वह विराजमान हो गया नहीं आपको बता दे इस बात का जवाब खुर अशोग गहलोत कल दे चुके हैं सोनियास गांधी से उनकी मुलाकात है उन्होंने कहा कि उन्होंने अंतिम निर्णे सोनिया गांधी पर छोड़ दि हैं इसके साथ अशोग गहलोत की जगा अब और कई नाम जोड़ चुके हैं आपको बता दे अब तक शशी खरूर यहां पर सीपी जोशी और साथ दिग्विजे सिंग का नाम सामने आ रहा था लेकिन अब इस कड़ी में जोड़ चुके हैं मलीका अर्जुन खर देगी मुख्य मंतरे पद के साथ साथ कॉंग्रिस की कमान सचिन पाइलट के हाथ में सवप देंगे जहां उनकी ताजपोशी पे हैं तो वहीं अब सवाल यह उचा वह अशोग गहलोत जिनकी हमीशा है सचिन पाइलेट से काते की टकर देखी जाती है अनबन देखी जाती है ऐसे म के कई सवाल हैं जिनका जवाब बहुत जल्ड जाएगा बहुत जल्ड यानि जव सचिन फाइलेट मुख्य मंत्री तोर पर शापत ले लिए बाकि इसका आपको लेकर क्या कुछ कहना है कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगेगा ऐसी तमाम अपदेट से जूड़े रहनी के दो देखते रहे हैं नेक्स्ट नाइंग लाई नमस्कार